साउंड ठीक नहीं है, गला बहुत तकलीफ दे रहा है।
व्यास गादी पर बैठे प्रसिद्ध शिव कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा को इतना गुस्सा आया कि कथा को बीच में ही छोड़कर अगले दिन तक के लिए विराम दे दिया।
एक घंटे की कथा पुरानी लगा दीजिए आस्था चैनल पर, कथा विराम।
हजारों की संख्या में कथा सुनने के लिए जमा हुए श्रद्धालुओं को बड़ा झटका लगा। इधर कथा आयोजक भी सन्न रह गए। पंडित जी को गुस्सा अचानक नहीं आया, बल्कि वो अपनी परेशानी एक दिन पहले भी अपनी कथा के दौरान बयां कर चुके थे, लेकिन आयोजकों ने उस परेशानी की ओर ध्यान नहीं दिया। लापरवाही होते देख आखिरकार पंडित जी अपनी कथा अधूरी छोड़कर व्यास गादी से उठ गए। दरअसल मध्य प्रदेश के रतलाम में पंडित प्रदीप मिश्रा जी की शिव कथा का आयोजन किया जा रहा है। कथा सुनने के लिए सैकड़ों लोग न सिर्फ रतलाम बल्कि आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के अलावा अन्य प्रदेशों से भी आ रहे हैं। पंडित जी माइक व्यवस्था को लेकर दुखी थे, बीच बीच में माइक व्यवधान पैदा करता रहा।
सभी जगह पर मैं भ्रमण करते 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 करते
रविवार को पंडित जी व्यास गादी से शिकायत को आम कर चुके थे। सोमवार को फिर माइक सेवा दुरुस्त न हुई।
साउंड ठीक नहीं है, गला बहुत तकलीफ दे रहा है।
पंडित जी का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने कथा को विराम देते हुए व्यास गादी से रुखसत ले ली।
कथा कल साउंड ठीक रहेगा तो वापिस एक बजे से चार बजे तक होगी।
कथा सुनने आए श्रद्धालुओं को बड़ी निराशा हुई। लोग आयोजकों की लापरवाही के साथ पंडित जी के क्रोध को लेकर चकित दिखे।